इस वीडियो में हम General Awareness और जनरल Science से रिलेटेड जो आज के Paper में क्वेश्चंस आए हैं, तो यहाँ पर जो सबसे पहला क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे ऊंचा ग्रीन गोल्फ कोर्स जिसकी हाइट जो है वो 2650 मीटर्स है, तो ये हमने जनरल नॉलेज में ये क्वेश्चन किया है, तो इसका जो आंसर है वो है Gulmarg golf course. Next question, next question जो है, mangrove vegetation prevalent in which of the following states in the is the highest in India. तो मैंग्रोव जो है वो India में सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाए जाते हैं? तो इसका जो आंसर है वो वेस्ट बंगाल, क्योंकि वेस्ट बंगाल में जो है गंगा जो दुनिया की सबसे बड़ी डेल्टा बनाती है, तो यहीं पर सबसे ज़्यादा मैंग्रोव पाए जाते हैं। ये भी हमने रिवर्स ऑफ India में ये क्वेश्चन किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the heat received by a person sitting in front of a fire is due to which of the following modes of heat transfer. तो यहाँ पर जो इसका आंसर है वो है पार्ट थ्री इसका बनता है, that is radiation, तो ओनली थ्री इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, Makar Sankranti is an important festival celebrated in the most parts of the India under the different names, it is. तो यहाँ पर Makar Sankranti के बारे में कहा गया है, ये क्वेश्चन हमने जनरल नॉलेज में पढ़ा है, तो इसका जो आंसर है Makar Sankranti जो है ये लाइट्स फेस्टिवल ऑफ लाइट्स भी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, identify which of the following options is is the waterfall and the river associated with it is correctly match. तो यहाँ पर हमें बताना है कि इनमें से कौन सा वाटरफॉल उसके करेक्ट रिवर से मैच किया गया है। तो जब हम इन तीनों को देखते हैं, चित्राकोट फॉल्स या हिंदू फोर्ट्स या फिर जॉग फॉल्स, ये तीनों के तीनों जो हैं ये गलत मैच किए गए हैं और इनमें से जो सही है वो है part D, that is Dudh Sagar fall जो है ये सही यहाँ पर करेक्ट सही दरिया के साथ यहाँ पर मैच किया गया है। दूध सागर जो फॉल है ये मंडोवी रिवर पे आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, Lacha and the Guchi are the forms of which of the following spices that is prominent ingredient of the Kashmiri cuisine. आपको बताना है कश्मीरी वाजवान में से इनमें से कौन से ऐसे मसाले हैं जो एक ही स्पाइस से निकलते हैं, यानी एक ही स्पाइस के वो दो किस्में होती हैं जो कश्मीरी वाजवान में बहुत इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर जो इसका आंसर है वो Lacha और गुची जो है ये कार्डमम की दो फॉर्म्स हैं और इनको कश्मीरी में लकुट ओल एंड बोड ओल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, after the revolt of 1857 the British Parliament took away the powers of the powers to govern India from East India Company and the title of Empress of India was assumed by. यहाँ पर कहा गया कि 1857 रिवोल्ट के बाद जो एम्प्रेस ऑफ India जो है वो किसने एज्यूम किया, तो इसका जो आंसर है वो है क्वीन विक्टोरिया।
Which of the following tournament is associated with the game of tennis? तो ये तो सभी को पता होगा कि इनमें से टेनिस से रिलेटेड कौन सी गेम है, तो इसका जो पार्ट बी है यानी डेविस कप सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to be eligible for the Arjuna award a sports person should have displayed outstanding performance at the international level for how many years. तो यहाँ पर जो आ, कहा गया कि अर्जुना अवार्ड को हासिल करने के लिए स्पोर्ट्स पर्सन ने इंटरनेशनल लेवल पे आ, कैसी परफॉर्मेंस और कितने सालों के लिए परफॉर्मेंस जो है वो शो आ, की होनी चाहिए, तो आंसर इसका बनेगा फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम यानी आईएसटी के बारे में पूछा गया है। ये हमने जनरल नॉलेज में ये क्वेश्चन किया है। तो यहाँ पर हमें बताना है जो उस प्लेस का नाम जिस प्लेस से India का स्टैंडर्ड टाइम जो है पूरी कंट्री में फॉलो किया जाता है। तो इसका जो आंसर बनता है वो पार्ट सी है यानी मिर्ज़ापुर, और ये उत्तर प्रदेश में आता है। और इसकी जो आ, जो लॉन्गिट्यूड है वो है 82.5 degree east. In 1756, who among the following rulers attacked Fort William and imprisoned the British men and women in a small cell which later became known as Hole of Calcutta? तो यहाँ पर कहा गया है इनमें से कौन सा ऐसा रूलर है जिसने आ, फोर्ट विलियम आ, को हमला किया और यहाँ पर जितने भी ब्रिटिश मैन वीमेन थे उनको कैद किया एक छोटी सी सेल में, और फिर इसी सेल को ब्लैक होल ऑफ कलकत्ता कहा गया। तो आपको बताना है रूलर का नाम, तो इसका जो आंसर है वो है सिराजुद्दौला। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है Science से रिलेटेड है, बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन पूछा गया है डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में। जब हम फूड खाते हैं तो उसके बाद क्या क्या होता है, तो यहाँ पर आपको बताना है कि फॉल्स स्टेटमेंट कौन सा है। Digestion is the breakdown of food into a simpler form, ये ठीक हो गया। दूसरा है ingestion is the intake of food through the mouth, ये भी ठीक है। Egestion is the removal of the digested food from the body, ये भी ठीक है। Absorption is the release of nutrients from food into the blood stream, तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट है ये गलत हो जाता है, तो इसका जो पार्ट डी है ये सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये आप सभी को पता होगा कोविड नाइन्टीन के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। हमें यहाँ पर ये पूछा गया है कि खुद को प्रोटेक्ट करने का इनमें सबसे अच्छा तरीका है कोविड नाइन्टीन से बचने का। तो यहाँ पर जब हम इसकी जो सारी ऑप्शन चेक करते हैं, टचिंग आइज एंड नोज, तो यहाँ पर हमें कितनी बार रेडियो टीवी पे ये कहा गया कि अपनी आंखों को अपनी नोज़ को बार बार टच ना करें, तो यहाँ पर ये जो है ये एक्शन हमें नहीं करनी चाहिए कोविड के दौर में। दूसरा जो है वॉशिंग हैंड्स विदाउट सोप, हमें यहाँ कितनी बार कहा गया कि अपने हाथ जो हैं वो सोप से धोएं या अल्कोहल बेस्ड जो वाटर होता है उस पर हम उससे हाथ धोएं, जिसको सैनिटाइज़र भी कहते हैं, उनसे हाथ धोएं। दूसरा जो है अटेंडिंग मास गैदरिंग, तो यहाँ पर हमें कितनी बार कहा गया कि मास गैदरिंग जो है वो ना करें, तो इसका जो सही ऑप्शन बन बन जाएगा वो है part D, that is wearing a face mask in public. तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा फेस मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following team won the ICC under 19 world cup 2018। ये हमने स्पोर्ट्स जो रिलेटेड जो वीडियो है उसमें ये क्वेश्चन कराया है कि आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप 2018 का किसने जीता, तो इसका जो आंसर है वो पार्ट सी यानी India हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है विक्टोरिया मेमोरियल जो कि एक वाइट मार्बल म्यूजियम है, आपको बताना है किस स्टेट में है विक्टोरिया मेमोरियल, तो इसका जो आंसर है ये वेस्ट बंगाल वेस्ट बंगाल में है और वेस्ट बंगाल की जो कैपिटल कोलकाता में ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, on thirtieth October 1947 who was appointed as the emergency administrator for the state of Jammu and Kashmir by Maharaja Hari Singh. ये क्वेश्चन जो है हमने history of Jammu and Kashmir में किया है। इमरजेंसी एडमिनिस्ट्रेटर महाराजा हरि सिंह ने किसको बनाया था, तो इसका जो आंसर है वो पार्ट डी यानी शेख अब्दुल्ला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर आपको बताना है इनमें से जो ये दो स्टेटमेंट है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है या ठीक है या दोनों ठीक है या दोनों गलत है। तो यहाँ पर जब हम ये दोनों स्टेटमेंट्स पढ़ते हैं तो यहाँ पर द्वार के बारे में पूछा गया है, तो ये जो पहला वाला स्टेटमेंट है ये ठीक है और जो दूसरा है द्वार Duar region form the gateway to Bhutan, तो ये भी ठीक है। तो इस तरह जो ऑप्शन बनेगी कि दोनों ठीक है यानी ट्रू ट्रू जो है ये हो जाएगा, यानी इसका जो पार्ट बी है ये सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो है यहाँ पर पूछा गया है कि English weekly Maratha and Marathi weekly Kesari जो हैं इनको इनमें से किस शख्सियत ने स्टार्ट किया था, तो ये भी हमने हिस्ट्री ऑफ India में पढ़ा है। तो यहाँ पर इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो है बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है सांची स्तूपा के बारे में पूछा गया है और अशोकन पिलर टेम्पल्स मोनास्ट्री से रिलेटेड जो क्वेश्चन है पूछा गया है, तो हमें बताना है ये किस मजहब के बारे में हमें बताता है। तो जब हम अशोका की बात करते हैं तो अशोका तो इटसेल्फ ये एक बुद्धिस्ट किंग था और सांची स्तूपा जो हैं ये भी जो मोनूमेंट्स हैं ये बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स हैं या मोनास्ट्रीज हैं। तो यहाँ पर इसका जो आंसर हो जाएगा वो सी है, यानी बुद्धा जो हैं बुद्धा की लाइफ ये दर्शाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर मुगल के बारे में पूछा गया है कि मुगल जो हैं ये पुंछ से आते थे और इन्होंने एक सेवन स्टोरी बिल्डिंग दमदम बनाई। तो हमें बताना है कि ये जो दमदम बिल्डिंग है ये आ, किस जगह आती है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, तोसा मैदान, जे घाटी, बेताब वैली या फिर चिनाब वैली। तो दोस्तों ये भी हमने हिस्ट्री ऑफ जे एंड के में पढ़ा है कि ये जो मुगल्स हैं, जिसको जब हमने मुगल रूट के बारे में कहा था तो मुगल रूट में एक जगह इन्होंने कंस्ट्रक्ट की थी जिसको दमदम कहा जाता है। तो ये जो दमदम है तोसा मैदान के आ, मकाम पे आती है, जो कि बडगाम एरिया में एक जगह आती है तोसा मैदान। तो इसका जो आंसर है वो तोसा मैदान हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, German silver is an alloy of which of the following. तो Science में से ये क्वेश्चन पूछा गया है, आपको बताना है जर्मन सिल्वर जो है ये किसकी एलॉय है, यानी ये किन मेटल से बनकर मिलकर बना है। तो इसका जो आंसर है कि जर्मन सिल्वर जो है ये कॉपर, जिंक और निकल का बना हुआ होता है, यानी इसका जो सही आंसर है वो पार्ट डी हो। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास यहाँ दिया गया है, match the puppet forms of India in list one with their respective states. यहाँ पर हमें कुछ कठपुतलियों के नाम दिए गए हैं, हमें बताना ये कठपुतलियाँ किस किस रियासत में फेमस है। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले कठपुतली दिया गया है, तो याद रखें कठपुतली जो है राजस्थान में फेमस है, कुंधी जो है ये उड़ीसा में फेमस है और पावाकुथु जो है ये केरला में फेमस है। तो यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा one C, one C, two जो है two A, one C, one C, two A और थ्री जो है थ्री डी हो जाएगा, थ्री डी इसका सही यानी पार्ट ए जो है इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये क्वेश्चन हमने कराया है, यहाँ पर विटामिन और डेफिशिएंसी डिजीज से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। हमें बताया गया है the deficiency of vitamin K leads to, vitamin K की डेफिशिएंसी से क्या होता है। तो ये हमने पढ़ा था कि विटामिन के की डेफिशिएंसी से जो है ब्लीडिंग प्रॉब्लम हो जाती है, जब आपकी ब्लीडिंग नहीं होती। अगर आप में विटामिन के की कमी हो तो इससे जो होता है कि क्लॉट्स नहीं बनते हैं। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो पार्ट ए यानी excessive bleeding due to injury. Next question में which of the following places is the capital of the Manipur. तो मणिपुर की कैपिटल पूछा गया है, ये हमने कैपिटल एंड स्टेट्स में पढ़ा है, तो मणिपुर की कैपिटल इम्फाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, in 2018 Asian Games Rahi Sarnobat becomes the first Indian women to win a gold medal in one of the following sports, which sports Rahi Sarnobat is associated. ये ये जो क्वेश्चन है ये स्पोर्ट्स में से आया है, आपको बताना है राही सरनोबत जो है इनका ताल्लुक किस गेम के साथ है। तो इसका जो सही आंसर है वो पार्ट बी यानी शूटिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये बताता है identify the canal in the Kashmir region which draws water from the Lidder river Lidder and irrigates the lands of Mattan, Dachanpur, Kawapura and Anantnag. ये क्वेश्चन जो है हमने famous canals of Jammu and Kashmir में पढ़ा है। आ, कौन सी ऐसी कैनल है जो रिवर लिदर से पानी लेती है और मटन, दक्षिणपुर, कावापुर और अनंतनाग को इरिगेट ये कैनल करती है। तो इसका जो आंसर है वो मारतंड कैनल है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये Science से रिलेटेड क्वेश्चन है। यहाँ पर लाइट ईयर के पूछ लाइट ईयर के बारे में पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन हमने Science टॉपिक में किया था। क्वांटिटीज क्वांटिटीज़ एंड मेजरमेंट्स जो हैं, यूनिट जो हैं, उसमें हमने ये पढ़ा था। तो यहाँ पर क्या बताता है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। तो जब हम पहला स्टेटमेंट पढ़ते हैं, it light year is, light year के बारे में कहा गया है कि it is a unit of distance, ये जो ऑप्शन है फिलहाल ठीक है। दूसरी ऑप्शन पढ़ते हैं, it is the distance light travels in one earth year, ये अर्थ ईयर में लाइट ट्रैवल करती है, ये बिल्कुल गलत है। तीसरा है it is value in kilometre is five point eight eight into ten raised power twelve है, ये भी जो ऑप्शन है ये यहाँ पर दूसरी ऑप्शन भी गलत है। तो यहाँ पर जो आ, सही ऑप्शन सिर्फ ए हो जाती है और आ, दूसरी ऑप्शन और तीसरी ऑप्शन जो है ये गलत हो जाती है। तो आपको इनकरेक्ट जो ऑप्शंस हैं उनको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आ, जो दूसरी और तीसरी है ये इनकरेक्ट हो जाती है, तो इसीलिए यहाँ पर इसका पार्ट सी जो है वो ठीक हो जाएगा, यानी दूसरी और तीसरी जो ऑप्शन है स्टेटमेंट है ये इनकरेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें पूछा गया है which of the following festivals does not is typically belong to Kerala. इनमें से हमें बताना कि इनमें से कौन सा ऐसा फेस्टिवल है जो केरला का नहीं है। तो जब हमने फेस्टिवल्स ऑफ India में पढ़ा था, कल्चर ऑफ India में, वहाँ पर हमने पढ़ा था कि ओनम जो है ये केरला का फेस्टिवल है। और यहाँ पर जब हम विशु फेस्टिवल की बात करते हैं तो ये भी केरला का फेस्टिवल है, लेकिन जब हम गुड़ी पड़वा की बात करते हैं तो ये केरला का फेस्टिवल नहीं है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो पार्ट थ्री हो जाएगा, that is Gudi is the not festival of Kerala, यानी यहाँ पर पार्ट बी यानी ओनली थ्री जो है इसका सही आंसर बन जाएगा।